दोस्तो कुछ स्मार्टफॉन लांचिंग के टाइम तो काफी जादा महंगे होते हैं लेकिन कुछी समाई बात उनका प्राइस इतना ड्रॉप आ जाता है कि हम सोच भी नहीं सकते तो आज की इस वीडियो में मैं एक ऐसा ही स्मार्टफॉन लेके आया हूँ जो कि लांचिंग रुपे में मिल रहा था दोस्तो लेकिन आज की टाइम में आप इसे पर्चेस कर पाओगे एमेजन से मातर 15,499 रुपे में तो इतना गैप आगया है प्राइस का दोस्तो नॉर्मली आपको एमेजन पर इसकी प्राइस 16,499 रुपे दिख रही होगी लेकिन यही पर आप द की अन्बॉक्सिंग करने जा रहे हैं और देखते हैं क्या का इसके स्पेसल फीचर्स हैं क्या के स्पेस्विकेशन है तो बने रही है मेरे साथ वीडियो में चैनल पर आए वो फॉस्ट राइम और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो नी जिने मैं आपको वीडियो में आगे बताता रहूँगा चलिए फड़ापट से बॉक्स को उपन कर लेते हैं और देखते हैं हमें बॉक्स के अंदर क्या-क्या ऐसेसरीज मिलती है तो जैसी आप बॉक्स उपन करोगे तो एक मिनी बॉक्स हमें नजर आता है जिस पर बॉक्स को हम उपन कर लेते हैं और इस बॉक्स के अंदर हमें मिलती है एक सिम इजक्टर पेन, क्विक स्टाइट गाइड यूजर मैन्वल और फोन को सैफ्टी प्रदान करने के लिए एक फ्लेक्सिवल ट्रांसपेरेंट सिलिकन का टीप्यू केस अच्छी क्वालिटी का म मिल जाएगा 33W का सूपर बोग मुबाइल को आदे घंटे में 50% चार्ज कर लेता है लेकिन इसमें हैरानी की बात नहीं है नार्जो का N53 जो स्मार्टफॉन है मातर 8000 रुपे में भी यही चारजर अड़प्टर दे देता है इसके बाद वाइट कलर की आपको इसमें टाइ स्लिम और लाइट वेट भी है और देखिए दोस्तो हाथ में काफी अच्छे से यह कैरी हो रहा है दोस्तो बैक पैनल देखिए काफी कमाल की बैक पैनल में आपको फिनिसिंग देखने को मिलती है विल्कुल फ्लैट लेदर फिनिसिंग आपको इसके बैक पैनल में दी गई जिसके सेंटर मां आपको मीन कैमरा मिलता है जो है 64 मेगा विक्सल का और इस साइड सोपीज दिया गया है और इस साइड मातर 2 मेगा विक्सल का डेप सेंसर कैमरा दिया है विद LED फ्लेसलाइट खास अगर यहां पर अल्टरा वाइड एंगल कैमरा दे दे तो बढ़िया रहता पतले रखे गए हैं नीचे चिन जादा रखी गई है इसको कम किया जाता तो मुबाइल और भी बढ़िया लगता काफी यूनिक सा लगता दोस्तो चलिए अब फटावट से इसके टन्मेंट कंडिशन को फॉलो करते हुए हम आगे बढ़ते हैं मुबाइल के कौनर काफी कम नमाल के हैं दोस्तों काफी बढ़िया लग रहे हैं चारो तरप से राउंडेड यहां आते विल्कुल फ्लैट राइट साइड में पावर ओन की जस्ट उपर वॉल्यूम रॉकर्स फिंगफिन सेंसर आपको कहीं नजर नहीं आएगा क्योंकि यह स्मार्ट फॉन आपको दे नहीं लगा सकते हैं मोबैल के वोटम में आपको 3.5 mm का ओडियो जैक प्रैमरी माइक चार्जिंग जैक और स्पीकर ग्रिल दिया गया है मोबैल हमारा वूट हो चुका है और अब सबसे पहले इसकी ब्राइडनेस को हम फूल कर देते हैं आटो से रिमूब कर देते हैं नही इसमें आपको only 6.43 इंच की Full HD Plus Super AMOLED डिस्पले मिलती है जिसका aspect ratio 229, screen resolution 1080 x 2400 pixel, pixel density 409 ppi की और Corning Gorilla Glass 5 का production भी दिया गया है ब्राइडनेस आपको 1000 nits तक की मिल जाती है आउटडोर हो या इंडोर हो आप easily use कर सकते हैं हाला कि कड़ी धूप में थोड़ा से डिस्पले में कमी लगती है ब्राइडनेस की screen to body ratio 90.80% का आपको इसमें दिया गया है और इसकी height है 159.8 mm, 72.9 mm इसकी width है और thickness मातर 7.9 mm की दी गई है 182 gram का ये smartphone जिसके अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी वही है mars, orange और cosmic black color variant में मिलता है आपको ये smartphone जो भी color variant आपको पसंद आए आप purchase कर सकते हैं आप इसकी setting को हम open करेंगे और setting में हमें processor, RAM, storage सब कुछ दिख जाता है तो interface देखिए setting का कुछ ऐसा जान नीचे आपको about phone section नजर आएगा realme UI version 4.0 दिया गया है device name mention है बगल में storage meter इसे open कर पर आपको storage से related सारी के सारी information मिल जाती है इसके बाद यहाँ पर model name mention है और processor आपको इसमें 2.2 GHz का octa core और chipset media tag density 6020 का दिया गया है जो based है 7nm के fabrication पर माली G57 के graphic आपको इसमें मिलते हैं 8GB RAM आपको मिल रही है और आप चाओ तो यहाँ पर RAM को दूगना कर सकते हो plus 4GB virtual RAM को mention किया है RAM पर आप जैसे ही click करोगे तो आप अंदर जाओगे RAM expansion को आपने on कर देना है और इसके बाद expand करो जितना मर्जी आप 8GB तक Android 13 आपको इसमें मिलता है camera details को भी यहाँ पर mention किया गया है तो दोस्तों आपको इसमें RAM type LPDDR 4X और storage type UFS 2.2 का दिया गया है अब एक चोटी सी नजर इसके camera पर डालते हैं camera जो भी permission मांगे शुरुआत में तो allow कर दीजिए दोस्तों ताकि हमारा जो camera है वो अच्छे से open हो जाए तो यह यहाँ पर permission तक मांग रहा है location की तो इसे हमने allow कर दिया है और आप देखे दोस्तों camera में colors आपको बहुत बढ़िया मिल जाते हैं zooming आपको इसमें 10x 20x तक का zoom support आपको इसके camera में मिल रहा है दोस्तों camera मुझे काफी बढ़िया लगा प्रस्टनरी यहाँ पर वीडियो मोड में चक करते हैं तो आप इससे 1080p और 720p में 30fps तक की में वीडियो सूट कर पाऊगे 60fps का कोई option आपको इसमें नहीं दिया गया है मिलता तो और बढ़िया रहता street, night mode, potted mode और भी कई सारे option आपको इसमें मिल जाते हैं जैसे कि pro, panorama, film mode, slow motion, time lapse, dual view, video mode, text, scanner और group supported tilt shift जैसे option आपर दिये गए है, front selfie camera देखते हैं इसका, जो है सस्टीन मेगा विक्सल का, और selfie camera आप देख सकते हैं यापर, बहुत ही बढ़िया आपको मिल जाता है, अला कि zoom support आपको selfie camera में नहीं मिलता है, personally मुझे selfie और rear camera इसके काफी बढ़िया लगे दोस्तों, तो friends ये थ 15,000 रपे के आसपास आने वाला Narjo 605G smartphone, मेरे इसाप से इस price range के अंदर बहुत ही बढ़िया smartphone मैं कहूंगा, जिसमें MediaTek Dimensity 6020 का जिपसेट दिया गया है दोस्तों, और साथ ही आपको 64 Megavixle का camera मिल जाता है, हला कि यापर 90Hz का refresh rate दिया गया है, मेरे इसाप से तो 120Hz का होना च दिस्प्ले मिलती है, साथ ही Corning Gorilla Glass 5 का protection आपको इसमें मिल जाता है, 128GB का storage दिया गया है, 433W का मिल जाता है, तो price के इसाप से बढ़िया smartphone लगा, बाकी तो अपनी पसंद होती है, दोस्तों comment box में बताइए, कैसा लगा इस budget range के अंदर ये smartphone आपको क्या वे से purchase करना चाओग